बड़ी खबर आई हमास की सुरंगों से जुड़ी। israel की सेना ने दावा किया कि उसने हमास की सबसे बड़ी सुरंग का पता लगा लिया है। इसके साथ ही इजरायली सेना ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उस सुरंग के अंदर चलती हुई कार नजर आई। दावा है कि उस कार में हमास के कमांडर याह्या सिनवार का भाई मोहम्मद सिनवार सवार था। यानी वो सुरंग आकार में इतनी बड़ी है कि उसमें कार तक चलाई जा सकती है। इजरायली सेना के मुताबिक उसने जिस सुरंग का पता लगाया वो उत्तरी gaza और israel के बीच मौजूद इरेज क्रॉसिंग के नजदीक है और उस सुरंग की लंबाई करीब 4 किलोमीटर बताई जा रही है। दावा है कि इतनी बड़ी सुरंग अब तक israel की सेना को gaza में नहीं मिली थी, जबकि नेतन्याहू की सेना पिछले 2 महीनों से वहां बहुत बड़ा सैन्य ऑपरेशन चला रही है। और इसी दौरान इजरायली सेना को इतनी बड़ी सुरंग मिली जिसमें कार चल सकती है। israel ने जो वीडियो भी जारी किया उसमें एक कार बड़े ही आराम से सुरंग में चलती दिखाई दी। उसे देखकर यकीन करना मुश्किल था क्योंकि gaza से अब तक सुरंग की जितनी भी तस्वीरें सामने आई हैं उनमें सुरंगों का आकार काफी छोटा दिखा था। अब तक नजर आई सुरंगों में घुसने के लिए मशक्कत करनी पड़ती थी, लेकिन israel ने जिस सुरंग का पता लगाने का दावा किया वो आकार में उनके कई गुना बड़ी है। इसमें कार आसानी से चलती दिखी। दावा है कि ये सुरंग israel और उत्तरी gaza के बीच मौजूद इरेज क्रॉसिंग से महज 400 मीटर दूर है और इसकी लंबाई 4 किलोमीटर है। यानी एक बार उस सुरंग में कोई अपनी गाड़ी के साथ दाखिल हुआ तो कहां जाकर निकलेगा, इसका पता लगाना बेहद मुश्किल है। आरोप है कि इसी का फायदा उठाकर हमास के लड़ाके israel में हमले को अंजाम देते थे। और इसके साथ ही israel ने आरोप लगाया कि इसी तरह की बड़ी सुरंगों का इस्तेमाल कर हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को सबसे बड़ा हमला किया था। israel ने सबसे बड़ी सुरंग का जो वीडियो जारी किया उसमें याह्या सिनवार का भाई मोहम्मद सिनवार उस कार में सवार दिखा और दावा है कि उसी ने ये सुरंग बनवाई थी। इजरायली सेना के मुताबिक 4 किलोमीटर लंबी इस सुरंग का इस्तेमाल हमास के लड़ाके आने जाने और हथियारों की सप्लाई के लिए करते थे और इसे बनवाने में लाखों डॉलर खर्च किए गए थे। दावा है कि इतनी बड़ी रकम इसीलिए खर्च की गई थी क्योंकि सुरंग में गाड़ियों के घुसने तक गड्ढा खोदकर उसमें कंक्रीट की दीवार बनानी थी।
और इस सुरंग को बनवाने वाला मोहम्मद सिनवार था,
जिसके ठिकानों पर पिछले महीने israel की सेना ने बहुत बड़ी कार्रवाई की थी। हमास के कमांडर याह्या सिनवार के साथ साथ israel की सेना को उसके भाई मोहम्मद सिनवार की भी तलाश है। माना जाता है कि उत्तरी gaza में जारी ऑपरेशन से डरकर वो दक्षिणी gaza में कहीं छिपा हो सकता है। इसीलिए israel की सेना इन दिनों दक्षिणी gaza में ताबड़तोड़ हमले कर रही है। लेकिन दक्षिणी gaza में सैन्य ऑपरेशन के साथ साथ उत्तरी gaza में हमास की सुरंगों को तबाह करने का सिलसिला भी जारी है। israel पहले ही साफ कर चुका है कि gaza पट्टी में उसका सैन्य ऑपरेशन लंबा चलेगा।
क्योंकि israel का मानना है कि जब तक हमास की सभी सुरंगों का पता नहीं चल जाता और जब तक उन्हें तबाह नहीं कर दिया जाता तब तक वो शांत नहीं बैठेगा। यानी gaza पट्टी में israel का अभियान जारी रहेगा, जबकि अमेरिका समेत उसके कई मददगार देश भी इन दिनों israel पर जंग खत्म करने का दबाव बना रहे हैं।
लेकिन israel के प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू ने अपना फैसला नहीं बदला।
माना जा रहा है कि उत्तरी gaza में सबसे बड़ी सुरंग का पता लगाने के बाद उसे दुनिया को दिखाकर israel ने ये साबित करने की कोशिश की कि हमास के इरादे कितने खतरनाक हैं, क्योंकि अब तक की सबसे बड़ी सुरंग जहां मिली वहां से इरेज क्रॉसिंग बेहद नजदीक है। इस क्रॉसिंग के पास ही israel के सैन्य अड्डे हैं। आरोप है कि इसीलिए हमास के लड़ाकों ने वहां इतनी लंबी चौड़ी सुरंग बनवाई ताकि वो लड़ाके अपनी गाड़ियों के साथ वहां तक आसानी से पहुंच सकें।
और इसीलिए इस जंग की शुरुआत से ही israel की सेना के निशाने पर हमास की सुरंगें रही हैं। israel का आरोप है कि उन्हीं सुरंगों में हमास के बड़े बड़े कमांडर छिपे हैं।
और उन्हीं कमांडरों को पकड़ने के लिए इजरायली सेना ने दिन रात एक कर दिया है। वो लगातार उत्तरी और दक्षिणी gaza में हमले कर रही है। यही नहीं, उत्तरी gaza में हमास के लड़ाकों को सुरंगों से बाहर निकालने के लिए israel की सेना पिछले कई दिनों से उनमें पानी भी भर रही है। इसके लिए भूमध्य सागर से पानी के बड़े बड़े पंप से लाखों लीटर पानी रोजाना हमास की सुरंगों में भरा जा रहा है।
इसका मकसद लड़ाकों को किसी भी तरह सुरंगों से बाहर निकालना है,
क्योंकि पानी भरने से या तो वो लड़ाके सुरंगों के अंदर ही डूबकर मर जाएंगे या फिर वो जैसे ही बाहर निकलेंगे इजरायली सेना उन्हें पकड़ लेगी। हालांकि इस काम में लंबा वक्त लगने की संभावना है, क्योंकि माना जाता है कि gaza में हमास की सुरंगों का जाल करीब 500 किलोमीटर लंबा है। israel को ऐसी कई सुरंगें अस्पतालों और स्कूलों के नीचे से भी मिली हैं। इसी वजह से उत्तरी gaza के सैकड़ों अस्पताल और स्कूल भी israel के भीषण हमलों में तबाह हो चुके हैं।
और अपने आरोपों को पुख्ता करने के लिए israel की सेना ने एक और वीडियो जारी किया। दावा है कि यह वीडियो उत्तरी gaza के जबालिया का है। वहां israel की सेना ने सबसे बड़े शरणार्थी शिविर पर हमला भी किया था।
और दावा है कि उसी जबालिया में हमास के लड़ाकों ने बच्चों का इस्तेमाल अपने खतरनाक प्लान के लिए किया था। israel ने जो वीडियो जारी किया उसमें उसकी सेना इलाके में छापेमारी करती नजर आई। इसी दौरान एक इमारत में बच्चों का एक कमरा नजर आया। उस कमरे में बच्चों से जुड़ी चीजें रखी हुई थी, लेकिन जब इजरायली सेना ने उसकी तलाशी ली तो उसी कमरे में एक सुरंग मिली। दावा है कि इस सुरंग का इस्तेमाल हमास के लड़ाके करते थे। यानी दुनिया को धोखा देने के लिए हमास के लड़ाकों ने स्कूलों और अस्पतालों की आड़ में सुरंगें बनाई थी ताकि वो आसानी से छिप सकें।
gaza में israel की सेना इस तरह की कई सुरंगों का पता लगा चुकी है।
और ये कार्रवाई israel की मुख्य पैदल सेना इकाइयों में एक नाहल ब्रिगेड के सैनिकों के जिम्मे है। इसी यूनिट के सैनिक इन दिनों हमास की सुरंगों को बर्बाद करने में जुटे हैं।
और दावा है कि हमास ने जानबूझकर अपनी कई सुरंगों को israel की सीमा के नजदीक बनाया था ताकि उसके लड़ाकों के लिए बॉर्डर तक छिपकर पहुंचना आसान हो सके।
और जिस लंबी सुरंग का दावा israel की सेना कर रही है वो भी उसकी सीमा के नजदीक ही मिली है। 7 अक्टूबर से पहले तक इरेज क्रॉसिंग से gaza के कई लोग israel में दाखिल होते थे। उनमें बड़ी संख्या मजदूरों की होती थी तो साथ ही इलाज करवाने वाले मरीजों की भी। लेकिन उसी सीमा से महज कुछ दूरी पर हमास की इतनी लंबी सुरंग के मिलने से israel की सेना भी हैरान है, क्योंकि उसे खबर नहीं थी कि उसके सैन्य अड्डे के नजदीक हमास इतनी बड़ी साजिश रच रहा है। आरोप है कि 7 अक्टूबर के दिन उसी सुरंग से बाहर निकलकर हमास के लड़ाकों ने इरेज क्रॉसिंग के नजदीक भी israel के इलाकों में तबाही मचाई थी।
उनके हमले में 3 इजरायली सैनिकों की मौत हो गई थी।
और उस वक्त हमास के लड़ाकों ने वहां से कुछ लोगों को बंधक भी बना लिया था। उसी हमले के बाद से israel ने हमास के खिलाफ सबसे बड़ी जंग छेड़ रखी है। फिलिस्तीन का दावा है कि पिछले 2 महीनों में gaza में 18,000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं और उनमें ज्यादातर महिलाएं और बच्चे हैं।
और इसी वजह से israel का सबसे बड़ा दोस्त अमेरिका भी इन दिनों उससे नाराज है। यही नहीं, खबर है कि अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन एक बार फिर israel के दौरे पर जाने वाले हैं।
और कतर के टीवी चैनल अल जजीरा के मुताबिक अमेरिका एक बार फिर israel पर सीज फायर का दबाव बना सकता है। पिछले हफ्ते ही अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेक सलिवन ने israel की यात्रा भी की थी। माना जाता है कि उस दौरान उन्होंने नेतन्याहू को बाइडेन का साफ संदेश सुना दिया था। और अब अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन भी उसी मुद्दे पर israel के प्रधानमंत्री से मुलाकात करने वाले हैं। अमेरिका पहले ही दो टूक कह चुका है कि अगर israel ने gaza में हमले नहीं रोके तो वो अपने मददगारों से भी समर्थन खो सकता है,
माना जा रहा है अमेरिका अपनी साख बचाने के लिए israel पर दबाव बना रहा है।
क्योंकि gaza में कत्लेआम के लिए israel के साथ साथ उसका नाम भी घसीटा जा रहा है। ऐसे में पूरी दुनिया में अमेरिका की भी किरकिरी हो रही है। इसी वजह से अमेरिका ये दिखाने में जुटा है कि वो gaza की जंग को खत्म कराने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है।